जहां मैं अभी खड़ा हूं वहां पर कोई आम आदमी ऐसे ही खड़ा नहीं हो सकता। अगर आपकी उपलब्धि खास हो तो बतौर एक पद्मा अवार्डी आप ज़रूर यहाँ पे आ सकते हैं, या फिर अगर आपको स्पेशल Rashtrapati Bhavan से न्योता मिला हो तो फिर वहाँ कहीं पर विराजमान होकर इस जगह को निहार सकते हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे इस दरबार हॉल की खासियत क्या है। ब्रजेश जी, कैसा लग रहा है? क्या अकूस्टिक है? यहाँ बैठ करके वहाँ तक बात करने के लिए आपको माइक की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इतना सुंदर है ये दरबार हॉल।
देखिए, दरबार हॉल जो है, अगर इसके बारे में मैं कहूँ, रॉबर्ट बायरन के शब्द हैं जो बड़ी मशहूर ट्रेवल राइटर थे, कि इसकी खूबसूरती को बयां करने के लिए शब्द नहीं है। अगर आप इसको देखें हमारे बैकड्रॉप में फिफ्थ सेंचुरी के बुद्धा हैं।
जी। हम्म।
बुद्ध की सबसे खूबसूरत, सबसे इंटैक्ट प्रतिमाओं में से एक है जो कि मथुरा से मिली थी, उसको यहाँ लगाया गया है। अगर आप थोड़ा ऊपर की तरफ जाएं, अगर इस झूमर को देखें, 33 मीटर की ऊंचाई से ये झूमर नीचे की तरफ लटका हुआ है और ये जो ठीक ऊपर जो है वह जो सो Rashtrapati Bhavan का जो डोम है वो है, तो जी, जिसके ऊपर राष्ट्रध्वज है।
हम्म। हाँ। हाँ। उसी के ऊपर राष्ट्रध्वज भी है।
दूसरा, अगर आप लाइट्स देखें, काफ़ी अधिक नेचुरल लाइट्स भी यहाँ पर आती हैं।
हाँ।
जहाँ तक इस हॉल की इम्पोर्टेंस की अगर हम बात करें तो जब भारत को आज़ादी हासिल हुई 15 अगस्त 1947 के दिन देश के प्रथम प्रधानमंत्री के तौर पर जवाहरलाल नेहरू ने इसी जगह पर शपथ ली थी। आप ध्यान रखें इस बात का।
हम्म।
उन्हें माउंटबेटन ने, जो कि उस समय गवर्नर जनरल थे, उन्होंने यहीं पर शपथ दिलाई थी। तो काफ़ी ऐतिहासिक महत्व है। आज की तारीख में अगर आप बात करें, भैया आपने पद्मा अवार्डीज़ का जिक्र किया कि अगर आप पद्मा पुरस्कार अगर आपने हासिल किया है तो फिर आप यहाँ आ सकते हैं। लेकिन इसके अलावा जो मैं बता दूं कि इस देश में जो है चाहे सैन्य सम्मान हो, चूँकि आप ध्यान रखें कि जो आ, हमारे सेना के जवान हैं जो कि अपना सर्वोच्च बलिदान देते हैं, अधिकारी हैं आ, या फिर उनके पराक्रम होते हैं, उनके लिए भी जो तमाम किस्म के जो अवार्ड हैं वो भी यहीं दिए जाते हैं।
हम्म।
तो सिविल और मिलिट्री ऑनर्स जो हैं समाज के अलग अलग हिस्सों में जिन्होंने भी श्रेष्ठ कार्य किया है, जिनको कि रिकग्नाइज़ किया जाता है अलग अलग अवार्ड्स के जरिए प्रेसिडेंट द्वारा, वो इसी दरबार हॉल में होता है।
हम्म।
अगर आप फर्नीचर्स को देख लें, मैं ठीक पीछे जो है आप देखिए जो ये कुर्सियाँ जो है, यह भी जो है असल में है उस वक्त की, जबकि लुटियंस ने इस गवर्नमेंट हाउस को, चूँकि उस समय ब्रिटिश काल में अब जो है यही इसका नाम होता था, वायसराय के रहने के लिए बनाया गया था, तो ये उस समय की कुर्सियां हैं जो कि खुद लुटियंस की तरफ से ही डिज़ाइन किया गया था।
जी। ये कुर्सियाँ तो एकदम
और आगे की अगर आप पंक्तियाँ देखें तो यही वो पंक्तियाँ हैं, जबकि यहाँ पर की औपचारिक जब सम्मान समारोह होते हैं, कार्यक्रम होते हैं, तो प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, सभी बड़ी विभूतियाँ यहीं आकर बैठती हैं।
हाँ। जी, पीएम यहाँ बैठते हैं, उपराष्ट्रपति वहाँ बैठते हैं, है ना?
जी हाँ, जो जी हाँ, जो प्रोटोकॉल है उसके तहत।
प्रोटोकॉल है।
और यहाँ पर राष्ट्रपति होते हैं जो कि यहाँ से इस पेडेस्टल से सभी लोगों को सम्मान प्रदान करते हैं।
हाँ।
तो काफ़ी महत्वपूर्ण है यह हॉल।
हाँ।
यही वो सीढ़ियाँ हैं ना जिससे उतर के रामनाथ कोविंद जी जब नीचे उतरे थे और फिर उन्होंने
और आप जी हाँ, जी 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 हाँ, या फिर अगर हमारी मौजूदा राष्ट्रपति की बात करें द्रौपदी मुर्मू जी, वो यहीं से उतर कर जो है कई बार ये देखने में आया कि ऐसे लोग जो कि बहुत चल नहीं सकते, बहुत वृद्ध हैं, तो राष्ट्रपति जो कि देश की के सर्वोच्च संवैधानिक आसन पर बैठे हुए देश के प्रथम नागरिक कहे जाते हैं, वो आकर देश के आम आदमी को यहाँ पर सम्मान देते हैं।
हाँ जी। सम्मान देते हैं। और कहीं ना कहीं अगर ये दीवारें बोल सकती तो इतिहास के बहुत सारे किस्से यहाँ पर जो आपने कुछ तो दोहराए, आपने कहा कि देखिए सबसे पहले शपथ ग्रहण समारोह यहाँ पर हुआ, पर पद्मा अवार्ड्स का भी पीपल पद्मा होना और ऐसे ऐसे लोगों का इस दरबार हॉल में आना जिन्होंने कभी शायद परिकल्पना नहीं की थी कि वो यहाँ तक पहुँचेंगे या कभी वो इस जगह को देख सकेंगे, ये भी एक चेंज है जो हम यहाँ देख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात अगर आप देखें कि भारत में अगर भगवान बुद्ध कहीं प्रचंड रूप से दिख रहे हैं, कह रहे हैं, तो फिर इस इस ये भी एक बहुत बड़ा सिंबल है।
देखिए, भारत जो पूरी दुनिया को जो है एक तरह से कह सकते हैं कि विश्व शांति की अगर बात करता है प्राचीन काल से, तो उसके एक तरह से कह सकते हैं सबसे मजबूत संदेशकर्ता जो रहे हैं वो गौतम बुद्ध रहे हैं, जिन्होंने कि बौद्ध धर्म के जरिए जो शांति और अहिंसा के सिद्धांत को पहुंचाया और जिस बुद्धिज़्म या बौद्ध धर्म की छाप अभी दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से पर है, आप सुदूर जापान तक चले जाएँ। और आप जो है सो यही नहीं, अगर आप भगवान बुद्ध की इस प्रतिमा को देखें तो ये जो भारतीय स्थापत्य है जो कि इतना विकसित रहा प्राचीन काल से, उसकी भी एक बहुत ही बड़ी झांकी है। अगर आप इस मूर्ति को ध्यान से देखें, फिफ्थ सेंचुरी की है, पाँचवीं सदी की है, मथुरा से प्राप्त हुई थी, इसीलिए इसको कई बार मथुरा बुद्धा भी कहा जाता है। यह जो नक्काशी है, जिस तरीके से पत्थर में जान डाली गई है, इस तरह के उदाहरण विरले ही मिलते हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि जो भारत का जो गौरव है या फिर भारत का जो वर्तमान है, उन दोनों को भी जो है एक तरह से विटनेस किया जा सकता है इस दरबार हॉल में। जब आपने कहा कि उन तमाम लोगों को पद्मा सम्मान आज की तारीख में दिए जा रहे हैं, खासतौर पर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब 2014 में पहली बार प्रधानमंत्री बने, उसके बाद से पद्म पुरस्कारों को जो कि एक समय इलीट माने जाते थे, उसको आम आदमी के लिए वो रास्ता खोला है कि अगर आप समाज के किसी भी क्षेत्र में अगर कितने भी नीचे से नीचे स्तर पर अगर आप अच्छा काम कर रहे हो तो उसको रिकग्नाइज किया जाएगा, और वो भी देश के प्रथम नागरिक राष्ट्रपति द्वारा इस दरबार हॉल।
बड़ी स्टोरी है ये, देखिए कि पहले यहाँ पर राजा की प्रतिमा हुई करता हुआ करती थी और अब फिफ्थ सेंचुरी हाँ ब्रिटिश सम्राट की उसकी उसकी प्रतिमा वहाँ हुआ करती थी, चाहे वो राजा हो या रानी हो, लेकिन उसको बदल करके जिसने राजस्व को त्याग दिया और जन जन के मन में जगह बनाई, उसकी प्रतिमा को वहाँ पर खड़ा किया।
ब्रिटिश सम्राट।
इससे बड़ा लोकतंत्र का की झलक कहाँ हो सकती है। और अगर आप देखें तो हर तरफ नज़ारा ही नज़ारा है कि आप इसको बड़ा आनंद होकर बैठकर निहार सकते हैं। हर दीवार की तरफ देखें तो इस पर की गई कारीगरी, इसकी सुंदरता आपको प्रभावित कर देती है। तो यह है Rashtrapati Bhavan का दरबार हॉल। जी।
जी हाँ, और आर्किटेक्चर के लिहाज से अगर आप देखें तो उसमें अगर आप इस फ्लोरिंग को देखें तो उसमें भी ये झलक मिलती है। ज्योमेट्री जो है वो आप साफ-साफ तौर पर आप यहाँ देख सकते हैं, जहाँ पर कि वर्गाकार और आयताकार इस तरह की जो है सो आकृतियाँ जो है यहाँ तक कि फर्श में भी उकेरी गई हैं। ये जो आप साइजेस जो अलग-अलग देख रहे हैं और बिल्कुल सामने जो दरवाज़ा दिखाई दे रहा है वह जो है वो द्वार है जहाँ से कि राष्ट्रपति जो है 26 जनवरी के दिन राजपथ की तरफ रवाना होती हैं जब गणतंत्र दिवस का समारोह होता है।
जी।
यहाँ से जो है सो अगर ये दरवाज़ा खुल जाए तो सीधे इंडिया गेट जो कि वो दिखाई पड़ता है।
जी।
तो बड़े, बड़ा ऐतिहासिक जो है सो ये दरवाज़ा भी है जिसको कि अभी भी देखा हम लोगों ने।
जी। जी। हाँ, but you can see India Gate on a clear day. जिस दिन दिल्ली में प्रदूषण ना हो उस दिन साफ दिखता है इंडिया गेट। बहुत सुंदर नज़ारा है, किसी दिन वो भी आपको दिखाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं ब्रजेश।